हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है सोशल स्टडीज चैनल में। तो आज के इस वीडियो में एक इम्पोर्टेंट प्रश्न का उत्तर बताने वाला हूँ। तो वो प्रश्न मारीआन और जर्मेनिया कौन थे, किस तरह उन्हें चित्रित किया गया, उनका क्या महत्व था। तो दोस्तों, इसका उत्तर है फ्रांस और जर्मनी के कलाकारों द्वारा स्वतंत्रता, न्याय तथा विचारों को प्रकट करने के लिए नारी रूपक का प्रयोग किया गया। फ्रांस में इसी नारी रूपक को मारीआन नाम दिया गया और जर्मनी में जर्मेनिया नाम दिया गया। मारीआन इसने जन राष्ट्रीय के विचारों को रेखांकित किया। उसके चिन्ह भी स्वतंत्रता और गणतंत्र के थे, लाल टोपी, तिरंगा और कलगी। मारीआन की प्रतिमाएं चौकों पर लगाई गई ताकि जनता को एकता के राष्ट्रीय प्रतीक की याद आती रहे और लोगों मारीआन की छवि डाक टिकटों पर अंकित की गई। जर्मेनिया जर्मेनिया जर्मन राष्ट्र का रूपक बन गई। चाक्षुष अभिव्यक्तियों में जर्मेनिया बलूत वृक्ष के पत्तों को पहनती है क्योंकि जर्मन बलूच वीरता का प्रतीक है। महत्व। इन चित्रों ने लोगों को राष्ट्रीयता की भावना को प्रबल बनाया। इससे भी बढ़कर मारीआन ने फ्रांस को तथा जर्मेनिया ने जर्मनी को एक अलग राष्ट्र के रूप में पहचान दी।